Hello friends, welcome back to another video. HP JBT TET के मैथ सेक्शन के कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मूले और क्वेश्चंस हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, पाँच से छः फॉर्मूले सिंपल नंबर थ्योरी से। तो ये यहाँ से क्वेश्चन जो है बनता है, एक दो क्वेश्चन जरूर बनता है, तो इस वीडियो में हम इसको डिस्कस करेंगे। देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। पहले क्वेश्चन में है प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं का योग ज्ञात करने का formula, sum of first n natural numbers. Okay, अगर सम निकालना है पहले एन नेचुरल नंबर का, तो पहले फर्स्ट एन नेचुरल नंबर कौन होते हैं, जैसे एक दो तीन चार पाँच एंड सो ऑन। तो इनके सम निकालने का फॉर्मूला है n into n plus one upon two. Formula कई बार डायरेक्ट फार्मूला भी पूछ लिया जाता है। Sum of first fifteen natural number जैसे हमने निकालना है, तो एन की जगह हमने फिफ्टी पुट कर देना है, fifteen fifteen into fifteen plus one upon two, तो पंद्रह गुना पंद्रह जमा एक सोलह बटा दो, तो दो से काट दें, दो आठे सोलह, पंद्रह आठे एक सौ बीस। हमारे पास सम आया पहले पंद्रह संख्याओं का सम, जैसे अगर गिनती लिखें पंद्रह तक, तो इनका सम आया टोटल एक सौ बीस। फॉर्मूला है एन गुना एन जमा एक बटा दो। ओके जी, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन में है sum of first n even numbers. प्रथम एन सम संख्याओं का योग। सम संख्याएं कौन सी होती हैं, दो चार छः आठ दस एंड सो ऑन। तो इनका फॉर्मूला होता है एन गुणा एन जमा एक। जब हमने केवल एन प्राकृतिक संख्याओं का योग किया तो यहाँ था एन गुणा एन जमा एक बटा दो। अगर हमने इवन इवन नंबर्स का सम निकालना है तो यहाँ पे दो हट जाएगा बटा से, तो सिंपल एन गुणा एन जमा एक। तो जैसे हमने यहाँ पे पूछा है कि six even numbers first six even numbers का सम ज्ञात कीजिए, तो एन की जगह हमने सिक्स पुट करना है, six into six plus one यानी कि six into seven fifty two sorry forty two, बयालीस सम आएगा पहले, दो चार छः आठ दस बारह एक दो तीन चार पाँच छः, इनका सम करेंगे आप तो fifty twenty forty two. Okay, formula याद रखें एन गुणा एन जमा एक। कई बार एग्जामिनेशन में डायरेक्ट फार्मूला भी पूछ लिया जाता है, तो फार्मूला भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रथम एन विषम संख्याओं का योग, यानी कि sum of first n odd numbers. तो फार्मूला होता है एन स्क्वायर। ऑड नंबर्स जैसे एक तीन पाँच सात नौ ग्यारह एंड सो ऑन। अगर आपने फर्स्ट ट्वेल्व ऑड नंबर्स का सम ज्ञात करना है तो ऐसे तो आपको बहुत टाइम लग जाएगा। अगर आपको फॉर्मूला पता है तो आप एक मिनट के अंदर कर सकते हो। फॉर्मूला है एन स्क्वायर। जैसे हमने ट्वेल्व ऑड नंबर्स का स्क्वायर ज्ञात करना है तो हमने सिंपली लिख देना है ट्वेल्व का स्क्वायर।
तो ट्वेल्व का स्क्वायर होता है, बारह का वर्ग होता है एक सौ चौंतालीस, वन फोर्टी फोर। एक दो सेकंड में आपका क्वेश्चन हो जाएगा। Sum of first odd numbers n square. Okay जी, चलिए नेक्स्ट फॉर्मूला। नेक्स्ट फॉर्मूला है प्रथम एन संख्याओं के वर्गों का योग, sum of first n natural numbers square of first n natural numbers. जैसे एक का स्क्वायर, दो का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर, चार का स्क्वायर, ऐसे ऐसे अगर आपसे सम पूछा जाए, जैसे यहाँ पे पूछा है find the sum of first square of square of first seven natural numbers, पहले सात नेचुरल नंबर्स के स्क्वायर का जमा ज्ञात कीजिए। तो फॉर्मूला है एन गुणा एन जमा एक, टू एन जमा एक बटा छः, एन गुणा एन, एन गुणा एन जमा एक बटा इंटू टू एन जमा एक बटा छः। तो एन की जगह यहाँ पे सेवन पूछा है, सेवन नेचुरल नंबर्स का सम, तो seven into seven plus one, seven into oh sorry two into seven plus one upon six. तो सात गुणा आठ गुणा सात दूनी चौदह जमा एक बटा छः, तो हम लिख सकते हैं इसको सात गुणा आठ को लिख सकते हैं हम। चलिए इसको यहाँ करते हैं, सात आठ छप्पन गुणा पंद्रह बटा छः, तो छप्पन गुणा पंद्रह, छप्पन गुणा पंद्रह करेंगे आठ सौ चालीस बटा छः, काट देंगे छः से छः कम छः, दो बचा छः चौका चौबीस, जीरो। आंसर आया हमारे पास एक सौ चालीस। Square of sum of square of first seven natural number एक सौ चालीस। फॉर्मूला याद होना चाहिए आपको, एन गुणा एन जमा एक, टू एन जमा एक बटा छः। ओके जी, अब लास्ट क्वेश्चन है, प्रथम एन संख्याओं के घनों का योग, sum of cube of first n natural number. पहले हमने किया घनों का जिसमें स्क्वायर था, अब है यहाँ पे एन क्यूब पूछा होगा अगर आपसे, जैसे एक की तीन, दो की तीन, तीन की तीन, चार की तीन, चार का क्यूब, ऐसे अगर आपसे पूछा गया है, इनका सम पूछा गया है अगर आपसे, तो आपको सिंपल फॉर्मूला याद रखना है, एन गुना एन जमा एक बटा दो का होल स्क्वायर। अब एन गुना एन जमा एक बटा दो पहला क्वेश्चन हमने किया था जिसमें केवल अंदर वाला ही था फॉर्मूला, ये होता है एन नेचुरल नंबर्स का सम, लेकिन जब स्क्वायर कर देते हैं इसको तो हो जाता है ये क्यूब का, क्यूब का। ओके, जैसे क्वेश्चन में पूछा है क्यूब, क्यूब हमने क्यूब पहले आठ, आठ नेचुरल नंबर के क्यूब का सम ज्ञात करना है, तो आठ गुणा आठ जमा एक बटा दो का स्क्वायर कर देंगे अगर, तो आठ गुणा नौ बटा दो का स्क्वायर तो दो एकम दो, दो चौके आठ, नौ चौके छत्तीस का स्क्वायर, छत्तीस का स्क्वायर कितना होता है? छत्तीस का स्क्वायर होता है बारह सौ छियानवे। सिक्स ट्वेंटी थर्टी सिक्स का स्क्वायर होता है बारह सौ छियानवे। तो आठ नेचुरल नंबर्स के घनों का जमा जोड़ आएगा, जमा आएगा बारह सौ छियानवे। फॉर्मूला अगर आपको पता है एन गुणा एन जमा एक बटा दो का स्क्वायर। ओके जी, ये चार से पांच फॉर्मूले बहुत इंपॉर्टेंट हैं, यहाँ से एग्जामिनेशन में क्वेश्चन बनता है, तो इनको नोट कर लें। And thank you so much. Psychology की एक सेपरेट वीडियो हम डाल देंगे कल, जिसमें हम सारी थ्योरीज रिवीजन कर देंगे, क्विक रिवीजन, इसमें हम कोई ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, क्विकली हम सारी साइकोलॉजी के इंपॉर्टेंट थ्योरीज हैं रिवाइज कर देंगे। And thank you.